हेलो बच्चों, चैनल पर आपका स्वागत है। आज बहुत सारे बच्चों के लिए बहुत खुशी का दिन है। नौवीं और ग्यारहवीं के सारे बच्चे लगभग पास हो गए हैं, लेकिन कुछ बच्चे अभी भी रह गए हैं, तो उनके लिए ये वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि वो किस तरह से पास होंगे, क्या-क्या कार्य उनको करने पड़ेंगे। अतः पूरी वीडियो देखें और सभी बच्चों को बधाई। आप सभी के कमेंट्स और आपका प्यार बहुत अच्छा मिला, इसलिए अगर आप पहली बार अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आने वाले समय के लिए आपको इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना चाहिए। जी हाँ, techy sir ji YouTube channel को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना चाहिए, क्योंकि आने वाले दिनों में आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन की वीडियोस यहाँ पर मिलेंगी, चाहे वो ऑनलाइन क्लासेस की हों या फिर डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की। तो आइए देख लेते हैं, काफ़ी बड़ा सर्कुलर है और इसमें पूरे project कार्य बताए गए हैं कि जो जो आपको करने हैं। नौवीं और ग्यारहवीं दोनों के हर विषय के project कार्य के बारे में मैं बताऊंगा, इसलिए अपने स्क्रीनशॉट लेते रहें। तो ये वन टाइम मेजरमेंट के तहत project कार्य के द्वारा आपको पास किया जाएगा। वो government aided schools, government school और अनएडेड रिकॉग्नाइज स्कूल्स हैं, वो सारे के सारे इस तरह से करेंगे। तो इस तरह से कोई बच्चा फेल होने के चांस उनके नहीं के बराबर हो जाएंगे। अब यहाँ देखते हैं कि जो मेन बात है कि कैसे इसको किया जाएगा। तो बच्चों की इफ़ेक्टिव नॉलेज को जानने के लिए ये सारा सब्जेक्ट थ्रू ऑनलाइन और सेमी ऑनलाइन project के माध्यम से इसको पता किया जाएगा कि किस तरह से बच्चों की नॉलेज उसमें है। इसलिए इसकी सजेस्टिव जो लिस्ट है एनेक्सचर एक में है, वो मैं अभी आपको बताऊंगा। तो जो टीचर हैं वो इस तरह के असाइनमेंट्स तैयार करेंगे जो कि बच्चों की नॉलेज, अंडरस्टैंडिंग, एप्लीकेशन और एनालिटिकल एबिलिटी से संबंधित होंगे। तो ये ऑनलाइन भी हो सकता है और आपका मतलब जो ऑफलाइन नहीं होगा बिल्कुल किसी भी तरीके से, ये ऑनलाइन ही होगा। डिजिटल माध्यम से ये सारा का सारा कार्य किया जाएगा। तो बुरे किसी भी कास्ट या कोई ऐसे शब्द जो कि दूसरे लोगों को परेशान करे, इस तरह के वर्ड्स का यूज यहाँ असेसमेंट में नहीं किया जाएगा। आप इस पूरे असेसमेंट को इस दिए गए link से प्राप्त कर सकते हैं। ये पूरा link है और यहाँ पर जाकर के आप इनको देख सकते हैं। मैं आपको अगर नहीं आए, आपको पता चले तो आप कमेंट करके ज़रूर बताना, मैं आपके लिए link प्रोवाइड इसका डिस्क्रिप्शन में कर दूंगा। तो यहाँ पर आपने जो पूरी की पूरी डिटेल आपके सामने है और टीचर्स आपको पूरा एक्सप्लेन करेंगे। आपको टाइमली इसको भरना है और बना करके जुलाई में आपका रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा 2020-21 का। तो जल्द ही ये जो प्रमोशन, जो पहले हमारे डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन के जो प्रमोशन पॉलिसी थी उसके अकॉर्डिंग ही ये सारा कार्य होगा।
तो असाइनमेंट जैसे ही मिल जाएंगे सब्जेक्ट टीचर उसको एवेलुएट कर देगा और स्टूडेंट से बात करेगा। अगर ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि अगर बच्चे यहाँ पर दिल्ली में नहीं है तब किस कंडीशन में क्या किया जाए, तो ऐसी कंडीशन में भी जो project है वो डिजिटल मीन्स में सॉफ्ट कॉपी यानी कि व्हाट्सएप, ईमेल आदि के माध्यम से उसको लिया जा सकता है। अब ये देखिए कि कब ये दिया जाना है, तो आज से ही मतलब इसकी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दी गई है और 23 से लेके और 30 जून तक ये डेट आप देख लीजिए, 23 जून से और 30 जून तक की ये डेट है। यहाँ पर आप जा सकते हैं, आपके पेरेंट्स जा सकते हैं और वो बात कर सकते हैं और उनको बता सकते हैं, ऑनलाइन टेलीफोनिक बता सकते हैं। तो ये डेट आप सभी बच्चे ज़रूर ध्यान रख लें। और 7 जुलाई को ये जो है वो पूरा का पूरा आपके द्वारा जमा करा देना है। अगर 7 तारीख तक जमा नहीं कराएंगे तो यहाँ पर सारे बच्चे जो भी जमा नहीं कराएंगे वो फेल माने जाएंगे। जी हाँ, तो यहाँ पर प्रमोशन नहीं हो पाएगा। और उनका जो प्रमोशन पॉलिसी है यहाँ पर देखिए रिजल्ट जो आ जाएगा वो 25 जुलाई को रिजल्ट आ जाएगा। हाँ साथियों, 25 जुलाई को, पच्चीस सॉरी 15 जुलाई को ये रिजल्ट आ जाएगा। तो ये कुछ ऑनलाइन एंट्री करनी है टीचर्स को और इसको बार बार में है दो से अधिक सभी क्लासेस के जो भी बच्चे दो से अधिक सब्जेक्ट्स में भी वो रीअसेसमेंट दे सकते हैं, तीन या उससे ज़्यादा अधिक जो सब्जेक्ट्स हैं उनमें भी वो असेसमेंट दे सकते हैं। तो हेड ऑफ द स्कूल को पूरा ध्यान रखना पड़ेगा और पूरा इसको रिकॉर्ड उसका मेंटेन करना पड़ेगा कैसे कैसे होगा। और टीचर्स को टाइम टू टाइम जा कर के ये अपडेट करने पड़ेंगे इनके मार्क्स एंट्री लेवल पे सभी अपने अपने टैब से या ऑनलाइन कहीं से भी ये अपडेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्वालिफाइड में 33% मार्क्स होने चाहिए 100 में से, ये ध्यान रखना है इस बात का। 33% यहाँ पर ज़रूर से ज़रूर आपके मार्क्स होने चाहिए। और यहाँ पर यहाँ पर देखिए आप, आप यहाँ पर कि जो रीअसेसमेंट के जो स्टूडेंट हैं वो अपना जो ध्यान से इसको बनाए। Grace marks, no benefit of grace marks will be given to student of computing the result of reassessment. तो यहाँ पर ये रीअसेसमेंट के लिए कोई भी नहीं मिलेगा ये। और पूरा का पूरा जो रिजल्ट है वो 15 जुलाई 2021 तक डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर देखिए परियोजना के कार्य हैं और किस तरह से आपको करना है। नौवीं क्लास के परियोजना है, इनको आपने ध्यान से पढ़ना है और इस तरह के ये आपने बताने हैं, टीचर्स इस तरह के बनाएंगे आपके प्रोजेक्ट्स।
ये नहीं मिलेगा आपको, इस तरह के बनेंगे आपको। तो ये आपने पूरा का पूरा देखना है और जैसे ही आपके टीचर बताई तो यहाँ से आपने क्या कर लेना है, अपने जो आइडियाज़ हैं वो आपने देखने हैं। आप इनको पूरा का पूरा देखें, पीपीटी वगैरह बना सकते हैं, आप ऑडियो वीडियो बना सकते हैं, स्क्रैप बुक बना सकते हैं, बहुत तरीके हैं यहाँ पर आपको जमा कराने के। मेल पे भेज सकते हैं, वॉइस रिकॉर्ड करके कर सकते हैं, वॉइस रिकॉर्ड करके कर सकते हैं। और आपने अपना नाम, आईडी, अनुक्रमांक आदि सारा, विद्यालय का नाम आदि ये सारा का सारा भरना है, इंडेक्स भरनी है, परियोजना का कार्य करना है, जो जो सामग्री आपने ली है वो सारा का सारा करना है, तस्वीर, ग्राफ, रेखा, चित्र आदि सारे के सारे यहाँ पर आपने साफ सुथरा ये सारा कार्य करना है और नियत समय पर आपने ये जमा करने हैं। तो इस तरह से ये देखिए सामाजिक विज्ञान का ये दिया हुआ है, आप इनकी स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इन चीज़ों को पढ़ें ध्यान से। इनके जो जो मेन पॉइंट्स हैं उनको देखना है, सारांश भी लिखना है, निष्कर्ष लिखना है। तो इस तरह से ये उसको देना है उसको। तो ये कार्य जो भी होंगे वो मौलिक होने चाहिए, कहीं से नकल नहीं होने चाहिए, खुद लिखे होने चाहिए, 10 से 15 तक के होने चाहिए। इस तरह के जो मेन मेन पॉइंट्स हैं आपने इनको ज़रूर से ज़रूर देखना है और सुझाव इस तरह के बन सकते हैं। आप इन सभी को देखें ध्यान से। संस्कृत का जैसे ये दिया हुआ है, तो इस तरह से आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा प्रोजेक्ट वर्क करना और सभी बच्चे इस तरह से पास हो जाएंगे क्योंकि उनके, उनको खुद ही असाइनमेंट तैयार करने हैं और जमा करने हैं ऑनलाइन। तो ये सारे के सारे सजेस्टिव प्रोजेक्ट्स हैं, आप इनको देखें और इस तरह के क्वेश्चंस आप करें। जल्द से जल्द इसकी प्रैक्टिस कर लें अपनी और टीचर से कन-, जो कांटेक्ट करके ये प्रोजेक्ट कार्य को करने की आप कोशिश करें। तो बहुत सारे प्रोजेक्ट लिस्ट है इसमें, आप देखिए यहाँ पर ये 11वीं का प्रोजेक्ट आ गया हमारा, तो क्या-क्या संभावित हैं ये हमारे आ गए हैं। तो आप इन सभी को ध्यान से देखें और अपना जो कार्य साफ सुथरा करें, सुंदर करें, यूनिक करें और इनको कर दे जमा और हो जाइए पास। आपको 10वीं और 12वीं क्लासेस बुला रही हैं बार-बार। अगर चैनल को अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको इस तरह की जो 10वीं और 12वीं की जो ऑनलाइन क्लासेस है उनसे संबंधित आपको सारी की सारी डिटेल्स मैं इस वीडियोस में और इस चैनल पर मैं बताता रहूँगा। आता है चैनल पर आने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.